आज हम बात करेंगे परिवहन एवं संचार के विषय में। तो पहले तो हम ये जान लेते हैं कि यातायात, परिवहन या संचार के विषय में पढ़ना हमें क्यों आवश्यक है, इसकी जानकारी क्यों आवश्यक है। तो ये इस बात से ही पता चलता है कि यदि हम इतिहास में चले जाएँ तो जब मनुष्य का पृथ्वी पर जन्म ही हुआ था तो जब पृथ्वी पर आ गया मनुष्य तो फिर क्या होगा कि आपस में उनका कन्वर्सेशन हो गया, कन्वर्सेशन होगा ही होगा और ये बात हो गई संचार की। और इस कन्वर्सेशन के साथ साथ उसका एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना भी होगा। तो ये बात हो गई परिवहन की। अब उस समय जब मनुष्य का जन्म हुआ था तब से लेकर यदि हम आज वर्तमान समय में जाएँ तो हम देखते हैं कि इसमें हमें बहुत ज़्यादा जो है विकास देखने को मिला है। वो कैसे? तो पहले हम ये देखते थे कि मनुष्य जो है वो खुद ही एक वाहक होता था, चाहे वो किसी भी वस्तु या सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेना ले जाना है या किसी भी सामान को, माल को ढोना है, तो मनुष्य जो है वो स्वयं एक वाहक के रूप में कार्य करता था। आप यहाँ पर देख भी पा रहे होंगे। इसके बाद फिर जैसे जैसे विकास होता गया, अच्छा आपको ये ध्यान भी होगा कि हम जब प्राचीन काल में जाते हैं, पुराने समय की बात यदि हम देखते हैं, कहानियाँ सुनेंगे तो उसमें हम देखते कि देखते हैं कि दुल्हन को भी डोली पर लेके आते थे, है ना। तो उसको जो चार कहार हैं वो डोली को उठाकर चलते थे। तो हम क्या देख रहे हैं कि मनुष्य स्वयं, कोई भी व्यक्ति जो है वो वाहक का कार्य कर रहा था। फिर जैसे जैसे वो विकास की ओर अग्रसर होता गया, विकास की ओर बढ़ता गया, तो पहिए का विकास हुआ कालांतर में हमने देखा। और जैसे ही पहिए का विकास हुआ तो उसके बाद फिर पशुओं को, मनुष्य के बाद पशुओं को जो है वाहक के रूप में कार्य में लिया जाने लगा। जैसे कि घोड़े हो गए, खच्चर हो गए। हम यहाँ पर देख भी पा रहे हैं कि घोड़ा गाड़ी है, है ना, बैलगाड़ी है। इन सभी के माध्यम से फिर आ, कोई भी, चाहे वो माल हो, वस्तु हो आ, या पशु हो या स्वयं व्यक्तियों को भी एक स्थान से जब दूसरे स्थान तक लाना ले जाना होता था तो आ, ये लाने ले ले जाने का जो कार्य है वो क्रमशः जो है पशुओं के द्वारा किया जाने लगा। अब आ, इसके बाद फिर आ, समय के साथ साथ फिर मनुष्य ने विकास की ओर अगला कदम रखा, अगला चरण अपना बढ़ाया और हम ये देखते हैं कि लगभग 18वीं सदी के आसपास भाप इंजन का जो है वो आविष्कार हुआ। और भाप इंजन के आविष्कार ने मानो एक चमत्कार किया हो, क्योंकि ये एक हमारे विकास के लिए ये जो कदम था वो बहुत परिवर्तनशील जो है विकास में परिवर्तन लाने वाला एक कदम था, क्योंकि इसके बाद फिर वो बहुत ईज़ी हो गया सामान या व्यक्तियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाने ले जाने का कार्य। जहाँ हम देखेंगे पहले अगर हम रायपुर से दिल्ली तक की यात्रा करते तो लगभग हमको चाहे हम बैलगाड़ी से जा रहे हों या घोड़ा गाड़ी से जा रहे हों तो हम ये देखते थे कि महीनों लग जाते थे हमको दिल्ली पहुँचने में। लेकिन अगर आज वर्तमान की हम बात करते हैं तो हम महज कुछ घंटों में ही वहाँ पर पहुँच जाते हैं हवाई यात्रा के दौरान, और उससे थोड़ा अधिक समय लगेगा हमको जब हम रेलगाड़ी से यात्रा करेंगे। तो हम क्या देख रहे हैं कि हम विकास की ओर निरंतर बढ़ते गए और जैसा भी मैंने बताया कि भाप इंजन का आविष्कार हुआ और उसके बाद जो बहुत भारी सामान है, जिनको बहुत मुश्किल होता था व्यक्तियों या पशुओं के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना और उसमें समय भी जो है बहुत लगता था। और पशुओं और मनुष्य की एक क्षमता होगी ना, मतलब 24 घंटे यदि कोई मनुष्य कार्य कर रहा है या पशु कार्य कर रहा है तो उनके कार्य करने की एक लिमिट, एक सीमा होगी, उतना मतलब एक लिमिट तक ही वो परिश्रम कर पाएगा। तो वो बहुत मुश्किल होता था समय के साथ साथ। फिर भाप इंजन का आविष्कार हुआ और भारी माल या भारी वस्तुओं को या बहुत सारे व्यक्तियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना जो है वो थोड़ा और ईज़ी हो गया, आसान हो गया, समय की बचत हुई, खर्च में हमको बचत हुई। और धीरे धीरे अब हम देखते हैं कि भाप इंजन के बाद क्रमशः इंजन के आविष्कार के बाद फिर हम देखते हैं कि वायुयान का हमने आविष्कार किया। और अब वर्तमान में हम क्या देखते हैं कि कुछ ऐसे स्थल भाग है ना, जहाँ जैसे पहाड़ी क्षेत्र हैं, बहुत ऊँचे ऊँचे पर्वतीय क्षेत्र हैं, पठारी क्षेत्र हैं, जहाँ पर हम जाना संभव नहीं है, या हम देख पाते हैं कि वहाँ पर हम सड़कों का विकास नहीं कर सकते, सड़कें नहीं बना सकते, या रेल लाइन वहाँ पर बिछाना जो है वो संभव नहीं है, ना ही किसी हेलीकॉप्टर को हम वहाँ पर उतार सकते हैं। तो वर्तमान समय में हम देख रहे हैं कि रोप वे रोप वे जो है वो भी हमारे वहाँ तक की यात्रा को बहुत आसान बना देता है। आप हमारे भारत में ही, उत्तराखंड में या हिमालय के दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों में चले जाइए तो रोप वे जो है वो वहाँ पर यात्रा का एक बहुत सरल और सुगम साधन जो है वो बन गया है। इन सब के अतिरिक्त और हमने विकास किया और पाइपलाइन के द्वारा कोई भी चाहे वो लिक्विड हो या फिर गैस हो, इन सबको हम सुनते हैं कि पेट्रोल, डीज़ल या नेचुरल गैस जो है उसको पाइपलाइन पाइपलाइन के द्वारा हम एक देश से दूस, दूसरे देश तक ले जाते हैं या उसके माध्यम से उसका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हम करते हैं।
और आपको ये जानकर या ये सुनकर और बहुत ज़्यादा आश्चर्य होगा कि न्यूजीलैंड में सिर्फ लिक्विड और गैस की ही हम बात नहीं कर रहे हैं, वहाँ पर दूध का जो परिवहन है वो भी इन पाइपलाइनों के द्वारा किया जाता है। तो हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में हम विकास के और नए नए आयाम रचें और हमको नई जो सुविधाएँ हैं वो हमको उपलब्ध हो पाएँ। तो हम बात कर रहे थे कि परिवहन हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। हाँ बच्चों, अगर आ, मैं ये कहूँ कि यदि परिवहन और संचार को हम कुछ घंटों के लिए आ, बंद कर दें, उसका आवागमन, उसके माध्यम से आवागमन या संचार का जो है आदान प्रदान वो कुछ घंटों के लिए भी बंद कर दिया जाए, तो आप कल्पना नहीं कर सकते कि पूरा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो है वो ठप हो जाएगा, है ना। मतलब जो भी चीज़ संभव हो पाई है आज के हम वर्तमान में हमने जितना नगरीकरण और औद्योगिक विकास की जो अवस्था है उसको प्राप्त किया है, तो वो सिर्फ और सिर्फ संभव हो पाया है किसके कारण? परिवहन और संचार के कारण। यदि हम ये कहें तो अतिशयोक्ति बिल्कुल भी नहीं होगी कि वर्तमान औद्योगिकरण की जो अवस्था है या जो हमने व्यापारिक उन्नति प्रगति को प्राप्त किया है, वो आपके उसके विकास की जो रीढ़ है वो आपका परिवहन एवं संचार ही है। इसके बिना हम विकास की कल्पना नहीं कर सकते। इसका एक ज्वलंत उदाहरण भी हम देख सकते हैं। वर्तमान कोविड नाइन्टीन महामारी का जो समय था, जिसमें थोड़ी सी परिवहन और संचार व्यवस्था तो ठीक थी, लेकिन परिवहन की जो व्यवस्था है वो थोड़ी सी उसमें हमको असुविधा मिली जो लॉकडाउन लगा था। तो हमने देखा था कि हमें किन परेशानियों का सामना करना पड़ा कि हमको कहीं पर आने जाने पे पाबंदी है, है ना। और जब परिवहन जो है वो कुछ देर के लिए बंद हो जा रहा है, वस्तुओं की सप्लाई जो है वो थोड़ी देर के लिए यदि रोक दी जा रही है, तो बिचौलिए इसका बहुत फ़ायदा उठाते हैं, वो वस्तुओं का स्टोरेज कर लेते हैं और बाज़ार में जो कीमतें हैं वो बढ़ जाती हैं। मतलब बहुत सारी ऐसी समस्याएँ हैं। तो परिवहन एवं संचार हमारे औद्योगिकरण की नींव है, विकास की रीढ़ है और इसका अध्ययन या इसका ज्ञान हमें होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। अब हम ये देखते हैं कि परिवहन शब्द तो हम बार-बार उपयोग कर रहे हैं, तो परिवहन है क्या, है ना। तो परिवहन का सीधा सा अभिप्राय या सीधे से मायने हम ये कहें कि चाहे किसी भी प्रकार की वस्तु हो, पशु हों या व्यक्तियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना या उनके आवागमन का जो साधन है, उसे ही हम क्या कहते हैं? परिवहन के नाम से जानते हैं। वहीं जो सूचनाओं का आदान प्रदान है या हम मैसेज को एक दूसरे को प्रदान कर रहे हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? संचार। संचार में भी हमने वर्तमान में बहुत प्रगति की है। हाँ, पहले तो हम सुनते थे कि डाकिए ही जो है वो चिट्ठी एक स्थान से दूसरे स्थान तक लेकर जाते थे और हम लोग जो हैं वो बहुत दिनों तक इंतज़ार में बैठे रहते थे कि उसकी चिट्ठी आने वाली है, बहन की चिट्ठी आने वाली है, माँ की चिट्ठी आने वाली है। कितना इंतज़ार करना पड़ता था और वो चिट्ठी को देखकर हम फूले नहीं समाते थे। लेकिन अगर आज हमें दिल्ली में या मुंबई में या मैं ये कहूँ अमेरिका में, जर्मनी में बैठे हमें अपने किसी रिश्तेदार या किसी फ्रेंड से बात करनी है तो वो आ, कुछ सेकंड की ही बात होती है। हम अपना स्मार्टफ़ोन उठाते हैं व्हाट्सएप में वीडियो कॉलिंग के माध्यम से हम उनसे फेस टू फेस हो सकते हैं, कोई फ़ोटोग्राफ्स भेज सकते हैं हम या किसी भी प्रकार का मैसेज ये तुरंत हम उनसे आदान प्रदान कर सकते हैं। तो इस बात का अंदाज़ा आप इसी से लगा सकते हैं कि हमने वर्तमान में परिवहन और संचार में नए नए आयाम जो हैं या नई नई तकनीकियों का विकास किया है और हम विकास की चरम अवस्था तक पहुँच चुके हैं। अब हम देखते हैं कि परिवहन का महत्व क्या है। सबसे पहला हम देखते हैं कि परिवहन के माध्यम से हम वस्तुओं का जो है या पदार्थों का स्थानांतरण कर सकते हैं, ये संभव हो पाता है। मतलब किसी भी परिवहन के माध्यम से जैसे मछलियाँ हैं या एक एग्जाम्पल के लिए आप दूध लेने जाते हैं सुबह, है ना, तो मिल्क पार्लर से आप दूध लेकर आते हैं, दूध का पैकेट। लेकिन क्या आप, आपको ये लगता है कि मिल्क पार्लर पार्लर वाला जो है वो खुद ही दूध का प्रोडक्शन कर रहा है? नहीं, वो कहीं किसी होलसेलर से उसको लेकर आता है जहाँ पर दूध का उत्पादन हो रहा है। तो वो किसके माध्यम से संभव हो पाया है? परिवहन के माध्यम से। तो वस्तुओं या पदार्थों का इसके माध्यम से एक स्थान से दूसरे जगह या दूसरे स्थान को इसका स्थानांतरण या ट्रांसफ़र हम कैस करते हैं, है ना। जैसे यहाँ पर किसी एक क्षेत्र में वस्त्र का उत्पादन हो रहा है। अब वस्त्र जितने भी कपड़ों का उत्पादन वहाँ पर हुआ है सूती वस्त्र, रेशमी वस्त्र, जिस जितने भी प्रकार के वस्त्र हों तो ये बात तो नहीं है कि जहाँ पर इसका प्रोडक्शन हो रहा है, उत्पादन हो रहा है, वहीं पर उसकी सारी खपत हो जाए। हाँ, वो क्या किया जाता है, जहाँ जितनी डिमांड उस एरिया में है वो उसकी पूर्ति की जाएगी और उसके बाद फिर बाकी जगह जो है उसको TRANSPORT किया जाता है। तो ये अलग-अलग परिवहन के साधन से ही संभव हो पाता है, चाहे वो रेल मार्ग हो, सड़क मार्ग हो या वायु मार्ग या जल मार्ग। अब दूसरा हम देखते हैं कि इसी के माध्यम से दूसरा महत्व है परिवहन का कि मांग और पूर्ति में ये एक संतुलन स्थापित करता है, है ना। अभी हमने पहले चर्चा की कि पदार्थों का स्थानांतरण हो रहा है, तो किसी एक जगह पर यदि किसी चीज़ का प्रोडक्शन उत्पादन हो रहा है तो वहाँ पर से वो दूसरे स्थान जहाँ पर इसका प्रोडक्शन नहीं है वहाँ पर उसकी क्या की जाएगी, आपूर्ति की जाएगी, जिससे जहाँ पर डिमांड ज़्यादा हो रही है और एक जगह जो है उसकी आपूर्ति अधिक है प्रोडक्शन होने के कारण, तो दोनों में एक बैलेंस जो है वो बनाकर चलता है। वो किसके माध्यम से संभव होता है, परिवहन के माध्यम से। फिर इसी के माध्यम से किसी भी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की जो उन्नति है वो संभव हो पाती है। भाई जर्मनी की कोई कंपनी, चाइना की जो कोई कंपनी है वो आज भारत में आकर सेल फ़ोन का प्रोडक्शन कर रही है, है ना, आ, या फिर हम देखें कि नए-नए इलेक्ट्रॉनिक सामान का प्रोडक्शन कर रही है। तो ये क्या हो रहा है, या हमारे यहाँ जो प्रोडक्शन हो रहा है उसे हम दूसरे देशों तक पहुँचा पा रहे हैं, चाहे वो खाद्यान्न की बात हो, इलेक्ट्रॉनिक सामान की बात हो, किसी भी टाइप की वस्तुएँ पदार्थों की बात हो, तो हम एक दूसरे से व्यापार कर रहे हैं। जहाँ हमको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो हम व्यापार के माध्यम से दूसरे देशों से उसको आयात कर रहे हैं और दूसरे देशों में जहाँ हमारे यहाँ निर्मित वस्तुओं की डिमांड है उसे हम उन देशों को निर्यात कर रहे हैं। तो इससे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से ही ये संभव हो पाया है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं जो ये परिवहन के साधन है वो श्रम विभाजन को इजी या सरल बना देते हैं। श्रम श्रम विभाजन जो है वो इसके द्वारा संभव हो पाता है। हम देखेंगे अपने देश की ही हम बात करते हैं तो हम जहाँ पर पॉपुलेशन, जिस स्टेट में जनसंख्या जो है वो अधिक होगी और किसी स्टेट में जनसंख्या जो है वो कम है, तो हम क्या देखेंगे, जहाँ पर जनसंख्या अधिक मिल रही है वहाँ पर श्रम या लेबर का जो कास्ट है वो हमको कम पड़ता है। तो हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि कोई भी ऐसा प्रोडक्शन जहाँ पर कि हमको श्रम की ज़्यादा ज़रूरत होती है, है ना। जैसे एग्जांपल के लिए लेते हैं हम, आसाम में चाय का उत्पादन हो रहा है या किसी भी स्थान पे चाय या कॉफ़ी का उत्पादन किया जा रहा है, जहाँ पर जो उन पत्तियों को तोड़ने का कार्य श्रम के द्वारा ही किया जाता है।
तो अगर किसी स्थान पर हम देखेंगे कि जहाँ पर चाय के बागान तो हैं, लेकिन वहाँ पर कार्य करने के लिए श्रम जो है वो हमको अधिक महँगा पड़ रहा है, है ना, श्रम की जो कास्ट है, लेबर कास्ट जो है वो अधिक पड़ रही है। तो हम क्या करेंगे, जहाँ पर जनसंख्या अधिक है और वो ट्रेंड है उस कार्य में, वहाँ से हम उस लेबर को अपने कार्य के लिए वहाँ से बाहर से आयात कर लेते हैं, बुलाते हैं, जिससे हम जो माल तैयार कर रहे हैं, तैयार माल का जो कास्ट है या लागत है वो कम पड़ती है। तो परिवहन के द्वारा श्रम विभाजन भी संभव हो पाता है। फिर हम देखते हैं बाजार का क्षेत्र विकसित होता है। हाँ, होता तो है क्योंकि परिवहन के साधन से ही संभव हो पाता है। कोई एक चीज़, जैसे फिर से मैं तैयार किसी भी माल की आ, माल का एग्जाम्पल लूँ, चाहे वो भारत में बन रहा हो, जापान में बन रहा हो, चाइना में बन रहा हो या अमेरिका में बन रहा हो, है ना। अमेरिका में बना कोई स्मार्टफोन जो है वो आपके पूरे मार्केट, कौन सा मार्केट, पूरे वर्ल्ड मार्केट, बाजार में, पूरे विश्व के बाजार में वो हमको उपलब्ध होगा। तो ये किसके, किससे संभव है? परिवहन के साधन से। वहाँ पर वो चीज़ तैयार हो रही है और हर देश के बाजार में वो वहाँ पर उस मार्केट में उपलब्ध कराई जा रही है परिवहन के साधन के द्वारा। आज हम देखेंगे जैसे दूध है या फिश है, मछली है, है ना, खाद्य संसाधन में ये क्या है, दूध, दही, पनीर या मछली जो हमने एग्जाम्पल लिया वो जल्दी ख़राब होने वाली वस्तुएँ हैं। तो ये भी संभव हो पाते हैं। अगर हम इनको देखेंगे घर में ही यदि हम इनको बाहर रख दें, फ्रिज में ना रखें, तो ये चार से पाँच घंटे में इनके ख़राब होने की संभावना हो जाती है। लेकिन इसी चीज़ को हम एक स्टेट से दूसरे स्टेट या एक ग्रामीण एरिया से दूसरे नगरीय क्षेत्र तक इसको हम पहुंचा पा रहे हैं, तो वो किसके कारण है? तीव्रगामी परिवहन साधन जो हमने आज विकसित किए हैं उसके माध्यम से हम इसे दूसरे स्थान तक ले जा पा रहे हैं। फिर है उत्पादन को भी प्रोत्साहन मिलता है। उत्पादन को प्रोत्साहन ऐसे मिल रहा है, जैसे एक एग्जाम्पल के लिए हम देखते हैं कि बीएसपी हमारा भिलाई स्टील प्लांट जो है भिलाई में स्थित है। अब वो प्लांट कहाँ पर स्थित है? भिलाई में। लेकिन अपने उस उद्योग के लिए वो कच्चा माल, रॉ मटेरियल दल्ली राजहरा से प्राप्त कर रहा है, है ना। जल जो है वो गंगरेल डैम से उपलब्ध हो पा रहा है उसको, एनटीपीसी से उसको ऊर्जा या कोयला मिल रही है। तो वहाँ पर कोई प्लांट स्थापित हो पा रहा है या वहाँ पर लौह अयस्क का उत्पादन हो रहा है, लेकिन सारी चीज़ें उसे वहीं भिलाई में ही हमको उपलब्ध नहीं हो पा रही हैं। इसको हम अलग-अलग चीज़ों को अलग-अलग स्थानों से जो है वो उसकी आपूर्ति करा रहे हैं, मंगा रहे हैं, है ना। तो एक ही स्थान पर सारी चीज़ें जो हैं, ये संभव नहीं है कि कोई भी प्राकृतिक संसाधन या कोई भी आर्थिक क्रियाकलाप जो है वो आपको किसी एक ही क्षेत्र पर केंद्रीकृत मिल जाए, ऐसा असंभव है, है ना। लेकिन वर्तमान में इन सभी चीज़ों के एक साथ ना होते हुए भी हम उत्पादन को ज़्यादा से ज़्यादा हर स्थान पर संभव बना पा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ परिवहन एवं संचार के माध्यम से। अब हम देखते हैं मूल्यों में अधिक उतार चढ़ाव भी नहीं हो पाता है। किसके कारण नहीं हो पाता है? परिवहन के साधन के कारण। हाँ, मतलब कि आप अक्सर ये देखते होंगे कि कोई चीज़ की डिमांड जो है वो ज़्यादा है। आप बीच-बीच में ये देखते हैं कि कभी आलू के प्याज, <laughs> आलू प्याज के दाम जो है वो आसमान छू रहे हैं, कभी टमाटर के दाम जो है वो आसमान छू रहे हैं। तो वो ऐसा किस लिए होता है कि यहाँ पर डिमांड तो ज़्यादा है, लेकिन बाहरी क्षेत्र जहाँ से ये आलू प्याज या टमाटर की आपूर्ति की जाती है वो आ, उतनी मात्रा में नहीं हो पा रही है। तो ये डिमांड या मांग के अनुसार जगह पे किसी भी स्थान पे चीज़ों की आपूर्ति जल्दी से परिवहन के माध्यम से, मान लो यहाँ पर हमने देखा कि इसकी डिमांड ज़्यादा है, अभी आलू की डिमांड बढ़ गई है या टमाटर की डिमांड अधिक है, तो मांग के अनुरूप हम बाहरी क्षेत्रों से जो है उसकी आपूर्ति करा लेते हैं, जिससे मूल्यों में किसी भी स्थान के बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं हो पाता है। और हम देखते हैं औद्योगिकरण को प्रोत्साहन नेचुरली है, आ, हमने भी बात की है, औद्योगिकरण को प्रोत्साहन सिर्फ और सिर्फ आ, मतलब परिवहन जो है, परिवहन का साधन, वो हमने कहा था कि अब वो औद्योगिकरण के विकास की नींव है या रीढ़ की हड्डी है, बैकबोन कहते हैं, कह सकते हैं हम, क्योंकि इसके बिना हम औद्योगिकरण की कल्पना कर ही नहीं सकते। कोई भी कच्चे माल का आयात, निर्यात माल को बाजार तक पहुंचाना कैसे संभव हो पाएगा जब हम परिवहन के साधन को बहुत अच्छी तरह विकसित नहीं कर पाएंगे। फिर इसके साथ साथ हम देखते हैं कि किसी भी इसमें सभ्यता और ज्ञान में वृद्धि या कोई देश का जो विकास है वो इस बात पर बहुत अधिक डिपेंड करता है कि उस देश में परिवहन का जाल कैसा है या परिवहन के साधनों का विकास किस स्तर तक है। इसके माध्यम से ही जो है सभ्यता, मतलब एक स्थान की सभ्यता दूसरे स्थान पर जाती है। जैसे उड़ीसा के लोग छत्तीसगढ़ में आके रह रहे हैं या साउथ से यहाँ छत्तीसगढ़ में आके रह रहे हैं, तो सभी धर्म और संस्कृति का जो है वो एक जगह जमावड़ा होने से उसमें भी आदान प्रदान होता है। हम उन संस्कृतियों, सभ्यता के बारे में जान पाते हैं कि अलग-अलग संस्कृति और सभ्यता में क्या चीज़ें होती हैं, क्या बातें होती हैं। तो ये किसी भी देश के विकास के लिए एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर जो है वो साबित होता है।
अच्छा, हमने ये देखा था कि परिवहन जो है वो आपके तृतीय क्रियाकलाप के अंतर्गत आता है, है ना। तो परिवहन को हम एक प्रकार से उत्पादक क्रिया आ, मान सकते हैं, या हम ये कहेंगे कि ये एक उत्पादक क्रिया है। क्यों? आ, क्योंकि जैसे आप बस से सफ़र कर रहे हैं या आप ट्रेन से एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा रहे हैं आ, या एरोप्लेन से जा रहे हैं, तो क्या आपको एक स्थान से दूसरे स्थान तक वो आ, ऐसे ही छोड़ देगा? नहीं, वो आपसे कुछ उससे पारिश्रमिक वो हमसे लेता है। जैसे आप टिकट कटा के बैठते हैं बस में या ट्रेन में, हवाई यात्रा के लिए भी आपको टिकट कटानी पड़ती है। तो इस पारिश्रमिक के रूप में हम जो है आय प्राप्त हो रही है परिवहन के माध्यम से। तो इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि परिवहन जो है वो एक उत्पादक क्रिया है। हाँ, अब इसके साथ ही हमको एक इसमें एक टर्म्स है परिवहन जाल। आ, कोई भी आ, जो क्षेत्र है या हम ये कहें कि किसी भी देश का विकास है ना, ये उतना ही ज़्यादा डिपेंड करेगा जितना ज़्यादा कोई व्यापारिक केंद्र जो है वहाँ पर परिवहन का जाल जितना ज़्यादा विकसित होगा, हाँ, किसी भी देश का विकास उतना ही अधिक होगा। तो परिवहन जाल क्या है? परिवहन जाल ये है जैसे कोई दो नोड है, नोड मतलब कोई स्थान है। जैसे हम एक यहाँ पर एग्जांपल ले लेते हैं, दिल्ली या कोलकाता है, है ना। तो ये कोलकाता या दिल्ली, मुंबई है ना, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, ये चारों जो महानगर हैं, चारों स्थानों में जो स्थित महानगर हैं, इन सभी में हम देखेंगे कि ये मुख्य मुख्य हाईवे मतलब मुख्य सड़क मार्गों से, रेल मार्गों से और उतनी ही उतना ही ये हवाई यात्रा के माध्यम से भी या हवाई मार्ग के नाम से भी के साथ भी उतने ही जुड़े हुए हैं। यहाँ पर सड़कों का भी उतना ही अधिक जाल बिछा हुआ है, रेल मार्ग का भी उतना ही अधिक जाल जो है वो बिछा हुआ है। तो ये कनेक्टिविटी को बताता है कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो परिवहन के जो साधन हैं वो कितनी अधिक मात्रा में डेवलप हुए हैं या विकसित हुए हैं। और ये जाल जितना ज़्यादा, जितना अधिक डेवलप होगा, सुविकसित होगा, हम ये मान के चलते हैं कि वो देश जो है वो व्यापारिक क्षेत्र में उतनी ही उन्नति करेगा या औद्योगिक विकास भी उसका उतना ही अधिक होगा। तो ये हो गई परिवहन जाल, जिसे हम मैं फिर से एक बार रिपीट कर देती हूँ कि किसी भी क्षेत्र या है ना, वहाँ पर की जो किसी क्षेत्र या प्रदेश की जो परिवहन व्यवस्था का पैटर्न या प्रतिरूप जो है वो परिवहन जाल कहलाता है।
अब हम ये देख लेते हैं कि जो परिवहन साधन है है ना? हाँ वो किस प्रकार के हैं या कौन-कौन से होते हैं? क्या हम स्थल भाग में चल रहे हैं, क्या हम ऊपर हवा में चल रहे हैं, क्या हम जल में यात्रा कर रहे हैं? तो इन परिवहन के साधनों को तीन वर्गों में जो है वो रखा जाता है। तीन वर्ग कौन-कौन से हैं? पहला है आपका स्थल मार्ग, दूसरा आपका जल मार्ग है और तीसरा है आपका वायु मार्ग। अब इस स्थल मार्ग को भी हम अगेन क्लासिफाइड करते हैं, तीन वर्गों में हम इसको रखते हैं। स्थल मार्ग में हम देखते हैं जैसे सड़क है, रेल मार्ग है और जो पाइपलाइन या रोप वे है वो इसकी एकदम नवीनतम व्यवस्था या नवीनतम जो है वो प्रतिरूप है किसका, स्थल मार्ग का। इसके बाद हम देखते हैं जल मार्ग। जल मार्ग के भी आ, को भी फिर से दो वर्गों में रखा गया है। पहला है आपका आंतरिक या अंतःस्थलीय। ये कैसे होता है, या हम इसे इनलैंड भी कहते हैं। जैसे किसी देश या क्षेत्र में ही के अंदर या किसी महाद्वीप के अंदर झीलें हैं, नहर हैं, नदी हैं, तो इनके माध्यम से जो यात्रा की जाती है या जो परिवहन किया जाता है उसे हम इसके अंतर्गत रखते हैं। और इसमें हम कैसे परिवहन करेंगे, किसी शिप के माध्यम से, बोट के माध्यम से, स्टीमर के माध्यम से, है ना। तो ये हो गया इनलैंड। और दूसरा होता है आपका समुद्री। पहला अंतःस्थलीय और दूसरा समुद्री, मतलब महासागरों, सागरों, महासागरों के माध्यम से एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप, एक महाद्वीप से किसी दूसरे देश की तरफ जो हम यात्रा करेंगे उसे हम सागरीय या आ, समुद्री जो जल मार्ग है उनके अंतर्गत रखते हैं। फिर आ, हम बात करते हैं वायु मार्ग की। वायु मार्ग में भी हम इसको दो वर्ग में रख रहे हैं। पहला राष्ट्रीय, मतलब किसी भी देश के अंदर जो वायु मार्ग से यात्रा की जाएगी, चाहे आप मुंबई से चेन्नई जा रहा जा रहे हों या फिर कोलकाता से दिल्ली जा रहे हों, तो आप देश के अंदर हैदराबाद से बेंगलोर जा रहे हों, तो ये देश के अंदर ही आप वायु मार्ग में यात्रा कर रहे हैं या किसी सामान का परिवहन उसके माध्यम से कर रहे हैं। तो ये हो गया आपका राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय। अंतर्राष्ट्रीय मतलब देश विदेश के अंतर्गत उनके बीच में जो यात्राएं या परिवहन जो किया जाता है उसे हम अंतर्राष्ट्रीय वायु मार्ग के अंतर्गत रखते हैं। अच्छा, अब ये तो हो गए वर्ग की हम परिवहन के साधन के लिए वाहक के रूप में किन किन चीज़ों का उपयोग करते हैं। अब इसमें यह है कि जो परिवहन की सार्थकता या परिवहन का चयन, मतलब परिवहन के किस साधन का आप चयन करेंगे, किस मार्ग का चयन करेंगे, ये परिवहन की सार्थकता के ऊपर जो है वो निर्भर करता है। जैसे आपको अपने गाँव से पच्चीस किलोमीटर या लगभग तीस किलोमीटर जो है किसी दूसरे गाँव में जाना है। तो उस गाँव में जो है वो तो आपके वायु यान की रुकने की व्यवस्था नहीं है, उतरने की व्यवस्था नहीं है, लैंडिंग नहीं हो सकता है वहाँ पर, है ना? ना ही जो रेल मार्ग है, यदि वो वहाँ पर पहुँचा भी होगा तो भी वो आप रेल मार्ग के माध्यम से जाएँगे तो आप स्टेशन तक ही उतरेंगे, फिर स्टेशन से आपको बाई ऑटो अपने घर तक या बाई टैक्सी या किसी भी गाड़ी के माध्यम से अपने घर तक जाना होगा। लेकिन तो हम क्या करते हैं सड़क मार्ग का हम जो है वो उपयोग करेंगे। कभी भी कोई कम दूरी की जो चीज़ है या उसकी यात्रा करनी है हमको जो भारी सामान है वो ले जाना है है ना? या हमको उस घर तक ही, हम बोलेंगे द्वार से द्वार तक की सुविधा हमको चाहिए तो भी हम क्या करेंगे, सड़क मार्ग को जो है उसको चुनेंगे। क्योंकि सड़क मार्ग के माध्यम से जब हम जब हम यात्रा करते हैं तो हमको घर पहुँच सेवा एक प्रकार से उपलब्ध हो पाती है, ये मान के चलते हैं हम। अगर आपको कोई बहुत भारी भरकम सामान है ना, वो लेके जाना है और बहुत लंबी दूरी की यात्रा करनी है तो आप रेल मार्ग का चयन करेंगे। क्योंकि रेल मार्ग का चयन करने से क्या होगा कि आपको लागत भी, खर्च भी कम आएगा और समय भी आपकी उससे बचेगी। अब आपको कोई कीमती वस्तु लेकर जानी है और हल्की वस्तु है और साथ ही साथ बहुत कीमती है और बहुत जल्दी उसे किसी दूसरे स्थान पर आपको जहाँ पर गंतव्य है वहाँ तक आपको पहुँचाना है, तो आप किस रूट का चयन करेंगे? आप वायु मार्ग का चयन करेंगे। आजकल तो इस आपाधापी के समय में <laughs> भाग दौड़ की जो ज़िंदगी है उसमें हम अक्सर ये देखते हैं कि समय हमारे लिए बहुत कीमती है। जिससे भी आप बातचीत में सुनेंगे तो कहेंगे समय नहीं है भाई, समय नहीं है, है ना? तो सबसे कम समय जो है वो वायु मार्ग से आप यात्रा करते हैं तो आपको बहुत कम समय लगता है। तो यदि आपके पास समय नहीं है और आपको बहुत किसी कीमती वस्तु को लेकर जाना है तो आप क्या करेंगे, वायु मार्ग का चयन करेंगे। हाँ, अब वहीं पर हम देखते हैं कि आ, कोई दलदली क्षेत्र है, बहुत वन भूमि वाला दलदली आर्द्र क्षेत्र है, तो वहाँ पर भी कोई आ, किसी भी प्रकार का सड़क या रेल मार्ग नहीं बिछाया जा सकता। तो हम देखेंगे वहाँ पर रोप वे की जो व्यवस्था होती है, अभी हमने बात की ना कि बहुत ऊँचे ऊँचे दुर्गम पठारी क्षेत्र हैं, तो वहाँ पर भी चूँकि रेल मार्ग या रेल लाइन यदि हम बिछाते हैं तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा, बहुत महँगा होगा, है ना, और उसका रख रखाव भी हमें उतना ही महँगा पड़ेगा। तो वहाँ पर रोप वे और यदि हम वहाँ हमें वहाँ पर किसी भी जगह पर लिक्विड चीज़ को पहुँचाना है तो हम पाइपलाइन के माध्यम से जो है उसका परिवहन करेंगे। तो डिपेंड करता है ये परिवहन के सार्थकता जो है वो उसी पर निर्भर करती है कि हम हमारे पास समय कितना है, हम किस प्रकार की वस्तु का वहाँ पर परिवहन करना चाह रहे हैं और कितनी दूरी तक हमको यात्रा करनी है। तो ये सारे आ, सारी बातों पर डिपेंड करता है कि हम परिवहन के किस साधन का चयन जो है वो करेंगे। अब हम आगे आ, देखते हैं। इन सभी में अभी हमने बात की स्थल मार्ग, जल मार्ग, वायु मार्ग, है ना। अब हम ये देखेंगे कि इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे स्थल मार्ग पर।